सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गजानन और आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। तो गाइस, इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप कैसे आपके चैनल के लिए लोगो बना सकते हैं। तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे आपके YouTube चैनल के लिए अच्छा सा professional banner बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन में और जान लेते हैं कि कैसे हम हमारे मोबाइल से अच्छा सा प्रोफेशनल और एच डी क्वालिटी में banner बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन में। तो गाइस, मैंने आपको इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि हमें banner और थंबनेल बनाने के लिए, banner थंबनेल और लोगो बनाने के लिए हमें दो एप्लीकेशन का जरूरत पड़ने वाला है। तो पहला था पिक्स आर्ट और दूसरा था पिक्सल लैब। तो गाइस, हमें अभी banner बनाने के लिए पिक्सल लैब एप्लीकेशन का जरूरत पड़ने वाला है। तो सिंपली से आपको पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। पिक्सल लैब एप्लीकेशन ओपन होने के बाद फ्रेंड्स, हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो YouTube चैनल का banner के साइज में इसे हमें ऐड करना होगा। तो इस banner के साइज में इसको ऐड करने के लिए गाइस थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और ऊपर से थर्ड नंबर पर, फोर्थ नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है इमेज साइज का। तो इमेज साइज पर क्लिक करना है और कस्टम पर क्लिक कर देना है। कस्टम पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो ऊपर से फोर्थ नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है YouTube channel banner. तो हमें YouTube चैनल का banner बनाना है, इसलिए हमें YouTube channel banner पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर देना है। तो हम जैसे ही ओके पर क्लिक करते हैं तो हमारा जो इमेज है ये बैकग्राउंड इमेज banner के साइज में सेट हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको banner पर जो कुछ भी इमेज लगाना है वो आप डाउनलोड वाला हो या चाहे जो कुछ भी लिखना है वो यहाँ से लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पर गैलरी पर चले जाते हैं और गैलरी पर हमने कुछ इमेजेस को यहाँ पर डाउनलोड करके रखा है। तो हम यहाँ पर यहाँ पर से डाउनलोड पर चले जाते हैं और यहाँ से हम कुछ इमेज को वहाँ पर सेट करते गए, जो कि कुछ इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है कुछ इमेजेस को और यहाँ से आपको इस तरह से कुछ थंबनेल यहाँ पर banner पर सेट कर देना है। उसके बाद नीचे में ऑप्शन मिलता है फंट का, ए साइज का, तो यहाँ पर ए पर क्लिक करना है। उसके बाद प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है जहाँ पर कि टेक्स्ट लिखा है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर कट करके यहाँ पर आपको जो कुछ भी लिखना है वो लिख सकते हैं। तो चलिए, अपना आप अपन ने इसके पहले वीडियो में देखे थे कि technical teach gaju का जो लोगो था वो अपने बनाए थे। तो अभी भी हम यहाँ पर वही चैनल वाला नेम लिखते हैं, चैनल का नेम लिख लेना है, लिख लेना है। या तो आप यहाँ पर आपका नेम भी लिख सकते हैं, या आपका जीमेल अकाउंट पर जीमेल भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो इस तरह से आपको कुछ स्मॉल छोटे इसमें आपको करना है ताकि आप जे, जे, जब भी इसे आप आपके चैनल पर अपलोड करें तो ये पूरा अपलोड हो जाए। आपको फंट के ऑप्शन मिलेंगे, तो फंट के ऑप्शन पर जाकर यहाँ पर जो कुछ भी फंट आपको लगाना है, जो भी अच्छा लगता है वो यहाँ से आप लगा सकते हैं। तो हम यही वाला सिलेक्ट करते हैं और ओके पर क्लिक कर देना है। Then guys, इसको आप यहाँ से रोटेट कर सकते हैं, इधर उधर आप यहाँ पर रिमूव कर सकते हैं यहाँ से। Then नीचे में आपको और भी यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि इस पर आप बैकग्राउंड लगाना चाहते हो तो बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। Then background को इनेबल करके यहाँ से आप फ्रेंड्स इस तरह से बैकग्राउंड लगा सकते हैं, क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते हैं कुछ बेहतरीन वाले, जो कि स्ट्रोक्स, शैडो और इनर शैडो का है। तो आपको सिंपली से स्ट्रोक्स पर क्लिक करना है और इसे इनेबल कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, स्ट्रोक्स पर हमने जैसे ही क्लिक किए तो यहाँ पर स्ट्रोक अप्लाई हो गया है और आप यहाँ से जो कुछ भी स्ट्रोक आप अप्लाई करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स प्लस पे क्लिक करके यहाँ से आप कलर सेट कर सकते हैं। तो चलिए हमने एक कलर सेट किया है और यहाँ पर हम जो भी कलर में इसके स्ट्रोक को चेंज करना चाहते हैं वो यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। तो आप आपके हिसाब से यहाँ से इसके स्ट्रोक को चेंज कीजिए और राइट पर क्लिक करना है। देन इनर शेडो का ऑप्शन मिलता है, इसको भी आप इनेबल कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसको इनेबल करने के बाद इनर शेडो को भी आप यहाँ से लगा सकते हैं और यहाँ से राइट पर क्लिक कर देना है। देन गाइस सारा कुछ यहाँ पर अपलोड करने के बाद यहाँ पर आप कुछ लोगो या फोटो लगाना चाहते हो तो प्लस पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पर चले जाना है। फ्रॉम गैलरी पर जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप जितने भी इमेज है आपके डाउनलोड वाले जो कुछ भी वो यहाँ पर आपको सारे दिखेंगे। तो हम यहाँ से YouTube वाला लगाना चाहते हैं तो YouTube वाला आप लगा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर आपका चैनल का लोगो भी लगा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं ये लोगो भी लगा के दिखा देता हूँ। फ्रॉम गैलरी पर चले जाना है। देन गाइस हमने यहाँ पर जो लोगो बनाया था वो लोगो पर चले जाते, इमेजेस पर चले जाना है। उसके बाद पिक्स आर्ट पर हम चले जाते हैं और हमने यही वाला लोगो बनाए थे गाइस इसके पहले, तो यहाँ पर हम राइट पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए हमारा लोगो राउंड शेप में यहाँ पर आ गया है। तो यहाँ पर हम इसे इस तरह से लगा सकते हैं, जहाँ पर भी हम यहाँ से सेट करना चाहते हैं वहाँ पर आप सेट कर दीजिए। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरह से यहाँ पर हमने हमारा चैनल के लिए banner बनाया है। तो आप आराम से बनाइए, मैं घाई गड़बड़ी से आपको बना सिखाने के लिए यहाँ पर बता रहा हूँ। देन गाइस ये बन गया है। उसके बाद इसको सेव करने के लिए इन थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। ऊपर से फोर्थ नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है एक्सपोर्ट इमेज का, तो सिंपली सा एक्सपोर्ट इमेज पे क्लिक करना है और सेव टू गैलरी पर क्लिक करना है। तो जैसे हम सेव टू गैलरी पर क्लिक करते हैं तो ये हमारा इमेज सेव हो जाएगा। देन हम यहाँ से चले जाते हैं हमारे गैलरी पर। गैलरी पर जाने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यही वाला लोगो है, हमने जो कि हमारे YouTube चैनल के लिए बनाया था वो यहाँ से सेव हो गया है। तो गाइस इसी तरह से आप आपके YouTube चैनल के लिए अच्छा सा banner बना सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको इस वीडियो से जरा सा भी नॉलेज मिला हो। इस वीडियो से जरा सा भी नॉलेज मिला तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो फ्रेंड्स आने वाले वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप इस banner को कैसे आपके YouTube चैनल पर अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग सा नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।